अगर पत्नी मैट्रिक पास है तो पूरे देश में उस प्रकार के परिवार का औसत प्रजनन दर दो था और बिहार में भी उस प्रकार के परिवार का औसत प्रजनन दर दो था। और अगर इंटर पास है लड़की, बारहवीं कक्षा पास है पति पत्नी में पत्नी, तो देश में उस तरह के परिवार का औसत प्रजनन दर एक दशमलव सात और बिहार में उस तरह के परिवार का औसत प्रजनन दर मिला एक दशमलव छह। तो सोच लीजिए इसके बाद कैसी बात आ गई, यूरेका जैसी बात आई। और उसके बाद जो हम लोगों ने ये सोचा कि हम हर लड़की को पढ़ा दें, और तभी तो हम लोगों ने तय किया कि हम अपने सारे ग्राम पंचायत में उच्च माध्यमिक विद्यालय बनाएंगे ताकि सब लड़की इंटर तक पढ़ ले तो सीधे प्रजनन दर नीचे जाना शुरू होगा। और इस पर काम शुरू हो गया। अब लगभग छह हजार ग्राम पंचायत में हो गया, लेकिन इस बार का तय हो चुका है कि बाकी जो बचे हुए ग्राम पंचायत हैं दो हजार कुछ, उसमें इसी साल अप्रैल महीने से नौवें क्लास की पढ़ाई शुरू हो जाएगी। और सिर्फ नौवें क्लास की पढ़ाई इस बार शुरू, अगला साल दसवां चाहिए, उसके बाद ग्यारहवां चाहिए, बारहवां चाहिए। तो इस पर पढ़ाई शुरू करके उसके बिल्डिंग का निर्माण, क्लासरूम का निर्माण और बाकी सब काम और शिक्षकों के नियोजन के लिए भी काम शुरू हो रहा है। तेजी से काम होना चाहिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका abhishek tutorial पे स्वागत करता हूं। अभी आप सुन रहे थे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को। इस बार 2021 में जो छात्रवृत्ति होगी उसके सारे नियम यहाँ पे बदल दिए गए हैं। जी हाँ, जैसे ही आपका रिजल्ट आता है उसके बाद आपको जो है यहाँ पे सरकार देने जा रही है 10 से पच्चीस हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति सभी को, चाहे आप फर्स्ट डिवीज़न पास करें, सेकेंड डिवीज़न पास करें या थर्ड डिवीज़न पास करें, सभी के लिए अलग-अलग छात्रवृत्ति की योजना की राशि आपको आवंटित की गई है। आपको बता दें कि इस साल जो एग्ज़ाम हुआ है इंटर का और जो मैट्रिक का एग्ज़ाम होने वाला है 17 फरवरी से, दोनों छात्र छात्राओं को इस बार स्कॉलरशिप दी जाएगी, चाहे वो लड़की है या लड़का, चाहे वो गर्ल्स हैं या बॉयज हैं, सभी को इस बार छात्रवृत्ति जो है वो दी जाएगी। लेकिन यहाँ पे बात निकलकर सामने आती है कि किस छात्र को कितनी छात्रवृत्ति मिलेगी। जो लड़का या लड़की फर्स्ट डिवीज़न से पास करती है या जो सेकेंड डिवीज़न से पास करते हैं या थर्ड डिवीज़न से पास करते हैं, क्या क्राइटेरिया है, कैसे छात्रवृत्ति आपको मिलेगी, इसके लिए कैसे अप्लाई किया जाता है, ठीक है, क्या इनकम होनी चाहिए, किन छात्रों की स्कॉलरशिप नहीं मिल पाती है, किन गलती की वजह से नहीं मिल पाती है, सब कुछ इस वीडियो में बात करेंगे। अगर ये आप वीडियो पूरा देख लेते हैं तो आपको इस बार छात्रवृत्ति जरूर मिलेगी, बस आपको प्रोसेस पूरा पता होना चाहिए। तो आइए शुरुआत करते हैं जल्दी से। यहाँ पे हम लोग जानेंगे, अगर आपका सपना है नीट क्वालिफाई करने का तो आपको चाहिए इंडिया के टॉप एजुकेटर का साथ, जो कहीं और नहीं सिर्फ और सिर्फ अनअकैडमी पे मिलेंगे। तो आज ही जुड़े अनअकैडमी से, प्रत्येक वीक आपको न्यू बैचेज मिल जाएंगे और ये आपको हजारों की भीड़ में सबसे आगे रखने का बड़ा मौका देती है।
तो देर किस बात की, आज ही जुड़े प्रारंभ सेकंड बैच जो कि शुरू हो रहा है आपका 17 फरवरी से, और इसमें आपको मिल जाएंगे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर प्रणब पुंडारिक, तमन्ना चौधरी और रवि प्रकाश जैसे फैकल्टीज आपकी स्क्रीन पे होंगे। तो आज ही जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप 10% का डिस्काउंट चाहते हैं तो रेफरल कोड में abhishek tutorial यूज करें। ये ऑफर कुछ दिन तक ही अवेलेबल है, जल्दी करें। यहाँ पे प्लस सब्सक्रिप्शन इंडिया के बेस्ट एजुकेटर मिलते हैं, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस मिलती है, everything you will get on Unacademy. तो आज ही जुड़े अनअकैडमी से, देर किस बात की। नीट यूजी सब्सक्रिप्शन प्लान यहाँ पे ले सकते हैं, प्लस वाले और आइकॉनिक वाले, अपने बजट के अनुसार आप यहाँ पे चुन सकते हैं। आइकॉनिक में आपको बहुत सारी फैसिलिटी मिल जाती है। यहाँ पे बात करें फीचर्स की तो फीचर्स आपको भी पता है, अनअकैडमी फीचर्स के मामले में इंडिया का नंबर 1 ऐप है। आप अपने फैकल्टी को चूज कर सकते हैं कि आपको कौन सी फैकल्टी से पढ़नी है, सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो देर किस बात की, आज ही जुड़ो ना अनअकैडमी से। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, रेफरल कोड भी दिया गया है abhishek tutorial, और 10% का डिस्काउंट पा। क्या इस बार इंटर के छात्र छात्राओं को जो स्कॉलरशिप दी जाएगी उसमें छात्र शामिल होंगे या नहीं, पूरी वीडियो देखिएगा, सब कुछ यहाँ पे हम लोग बात करेंगे। तो चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करके अपने सभी दोस्तों को व्हाट्सएप ग्रुप में फैला देना। अब बात करते हैं एक एक करके। सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप फर्स्ट डिवीज़न से पास करते हैं तो गवर्नमेंट आपको दस हज़ार रुपये की राशि आपको देगी, यानी 60% वाले, यहाँ पे मैट्रिक वालों की बात करेंगे पहले, तो 60% मैट्रिक में अगर आपने लाया है तो दस हज़ार रुपये की राशि देगी। मैट्रिक में ध्यान देंगे, आपने 60% से एबव भी लाया है तो आपको दस हज़ार रुपये की राशि ही सरकार यहाँ पे देगी। लेकिन यहाँ पे बता दें कि अगर आप इंटर के स्टूडेंट हैं, अगर आपने अच्छे मार्क्स लाए हैं तो यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये की राशि छात्र दे, सरकार देने जा रही है सभी छात्र छात्राओं को। आपको बता दें कि अगर आप 10th पास करते हैं और आपकी जो परसेंटेज है वो काफ़ी अच्छी होती है, अगर आप यहाँ पे 80% मार्क्स अगर ले आते हैं तो यहाँ पे आपको अच्छी राशि स्कॉलरशिप में देखने को मिलेगी। जो स्कॉलरशिप पहले पंद्रह हज़ार मिलती थी वो अब बीस हज़ार रुपये तक बढ़ा दी गई है। यानी अगर आप 80% मार्क्स लाते हैं तो आपको बीस हज़ार रुपये तक की छात्रवृत्ति की राशि आपको देखने को मिल सकती है। सभी छात्र छात्राएं जानें कि यह स्कॉलरशिप किन छात्रों को नहीं मिल पाती है, क्या गलती होने पे नहीं मिल पाती है। आपको एक वीडियो दिया गया था, इस पे अगर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप देख लीजिएगा कि अप्लाई कैसे किया जाता है, उसमें मैंने बता रखा है। बात करते हैं किन छात्रों को नहीं मिल पाती है स्कॉलरशिप, तो वैसे छात्र जिन्होंने अपना अकाउंट जो है वो ग्रामीण बैंक में खुलवा रखा है या किसी कारणवश अपना अकाउंट नंबर नहीं, तो वो करते क्या है कि अपने घर में किसी पेरेंट्स का अकाउंट नंबर दे देते हैं, बैंक अकाउंट नंबर दे देते हैं, जिसके कारण उनकी छात्रवृत्ति की राशि जो है वो रद्द हो जाती है और उनकी छात्रवृत्ति उन तक नहीं पहुंच पाती है। यहाँ पे अप्लाई तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन आपको बता दें केवल 60% को ही छात्रवृत्ति मिल जाती है, बाकी 40% वेट करते रह जाते हैं। पिछले साल का भी यही हाल था। सही तरीके से छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन नहीं कर पाने के कारण बहुत सारे लड़कों को छात्रवृत्ति यहाँ पे नहीं मिल पाई। आपको बता दें कि अगर आप चाहते हैं कि छात्रवृत्ति की सही तरीका आपको पता हो और आपको छात्रवृत्ति की राशि आपके बैंक अकाउंट तक पहुंच जाए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरी अपडेट बताई जाएगी कि कैसे आपको फिल करना है, खुद से करके दिखा दिया जाएगा। आपको ये भी बता दें कि जैसे ही आपका रिजल्ट आता है तो आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना है, ग-, किस यूनिवर्सिटी में कितनी सीट खाली है, बिहार की किस यूनिवर्सिटी में, आ, कौन सी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना अच्छा होगा, कैसे ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है, सब कुछ इस चैनल पे बता दिया जाएगा। अब बात करें कि जो छात्रवृत्ति की रकम होती है 10 से पच्चीस हज़ार रुपये, तो उसका कैटेगरी क्या है। ठीक है, अगर आप सेकेंड डिवीज़न से पास करें तो क्या आपको छात्रवृत्ति मिलेगी, थर्ड डिवीज़न से पास करें तो छात्रवृत्ति मिलेगी। तो जी हाँ, इस बार सभी को छात्रवृत्ति दी जा रही है दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये। जो पहले था दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, उसमें इजाफा करके बीस हज़ार वाले को जो पहले बीस हज़ार मिलता था उसे पच्चीस हज़ार कर दिया गया है। ये साफ-साफ मुख्यमंत्री जी ने कह दिया है। तो आपको बता दें कि जो भी छात्र यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये के स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं उनका जो परसेंटेज होना चाहिए वो 80% मार्क्स होने चाहिए। अगर आपके मार्क्स 80% हैं तो आपको पच्चीस हज़ार रुपये की राशि बिहार सरकार देगी। साथ ही साथ बात करें कि बिहार सरकार के अलावे केंद्र सरकार भी आपको छात्रवृत्ति देती है। जी हाँ, बिहार के सभी स्टूडेंट को केंद्र सरकार भी छात्रवृत्ति देती है। इसके लिए भी आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होता है। तो एक स्टूडेंट जो है वो बिहार से भी छात्रवृत्ति ले सकते हैं और केंद्र सरकार से भी छात्रवृत्ति ले सकते हैं। इसके लिए केंद्र सरकार के पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन करना होता है। तो जो स्टूडेंट केंद्र सरकार की भी स्कॉलरशिप लेते हैं उनको डबल स्कॉलरशिप मिल जाती है और इससे उनका कैरियर बहुत अच्छा हो जाता है। तो आप लोगों से अनुरोध है, जब भी आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें तो राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों के लिए अप्लाई करें, जिससे क्या होगा कि आपको स्कॉलरशिप की राशि अधिक मिलेगी और आपको आगे के कैरियर, आगे की पढ़ाई के लिए बहुत सहायता मिलेगी अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है तो। जिनका एग्ज़ाम नहीं हुआ है, जो मैट्रिक के स्टूडेंट अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है आप बहुत अच्छा लिखें एग्ज़ाम में, ताकि ये स्कॉलरशिप की राशि आपको मिल सके और ये मौका बार-बार नहीं मिलता है, इस बात का ध्यान रखिएगा आप लोग।
आगे आपको ये बता दें कि ये जो छात्रवृत्ति है वो सभी जाति के छात्र और छात्राओं को दी जाती है, चाहे आप एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। अगर आपके पास जाति प्रमाण पत्र है, इनकम प्रमाण पत्र है जिसे आय प्रमाण पत्र बोलते हैं, तो ये छात्रवृत्ति आपको ज़रूर मिलेगी। कैसे अप्लाई किया जाता है इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, तो इस वीडियो के बाद उसे ज़रूर से देख लेना ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। जैसे ही ऑनलाइन शुरू होगा आपको इस चैनल पे भी बता दिया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर से क्लिक कर। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Video को अधिक से अधिक शेयर कर दे ताकि सभी स्टूडेंट को इसका फ़ायदा मिल सके।